Friends, welcome to Prakash Tarot Card Reader. Thanks for taking your time out and watching the video. If you like the video, please do subscribe. Thank you. Hello friends, Prakash tarot card reader का बहुत बहुत नमस्कार सभी को। Pegasus सॉफ्टवेयर के थ्रू Spying, इस मुद्दे पे इस समय parliament में काफ़ी बवाल मचा हुआ है। एक्चुअली ये जो बात है वो साल 2019 की है, जब पहली बार ये Pegasus सॉफ्टवेयर के थ्रू स्नूपिंग का मामला सामने आया था। उस समय भी parliament में बवाल हुआ था और सरकार ने अपना जवाब भी दिया था। उसके बाद अब फिर से amnesty international नाम की एक एनजीओ है, उसने एक लिस्ट निकाली और उसमें बताया गया कि ये ये लोगों, इस इस देशों के ये ये लोगों की स्नूपिंग हुई वगैरह वगैरह। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा amnesty international के बारे में बता दूं कि ये एक ऐसी एनजीओ है जिसका बोरिया बिस्तर हिंदुस्तान से गुल हो चुका है, उसको भगा दिया गया है देश विरोधी एक्टिविटीज़ को सपोर्ट करने के लिए। आपको याद होगा बीच में फिल्म एक्टर नसीरुद्दीन शाह बोले थे कि अब डर लगने लग गया है ऐसा वैसा। तो उनका डर क्यों था? क्योंकि amnesty international को भगा दिया गया था और उनकी दुकानदारी बंद हो गई थी, क्योंकि वो India में उनके एम्बेसडर थे, amnesty international के एम्बेसडर थे। और जब उनकी दुकानदारी बंद हुई तो तकलीफ तो होनी स्वाभाविक थी और इसलिए अचानक से उनको इतने साल बाद India में डर लगने लगा था। तो ये है amnesty international का बैकग्राउंड। अब उसने अचानक से ये लिस्ट निकाली, वो भी जो मानसून सत्र शुरू होने के कुछ दिन पहले, और फिर अचानक से अब parliament में बवाल चल रहा है। तो चलिए अब रीडिंग में देखते हैं कि क्या वाकई में स्नूपिंग हुई थी, किस किस की हुई थी, किसने की और क्यों ये बवाल मच रहा है। अभी एक और बात बताना चाहूँगा कि इससे पहले मैंने pendulum dowsing भी की। pendulum dowsing क्योंकि मैं टोटली ब्लैंक था, इसके लिए मैंने सबसे पहले pendulum dowsing का इस्तेमाल किया और फिर जो सेम सवाल थे वो टैरो में भी रखे। और ये है Tarot reading. आप डिस्क्रिप्शन एरिया में देख लीजिएगा, मैं जो pendulum dowsing वाला वीडियो है उसका भी लिंक दूंगा, वो भी देख सकते हैं। जो आया है वो सिमिलर आया है, तो ये कंफर्म हो जाता है कि जो इसमें है वो सही है। अब सबसे पहले क्या स्नूपिंग हुई है Pegasus सॉफ्टवेयर से India में opposition के नेताओं की और जर्नलिस्ट लोगों की, सो कॉल्ड जर्नलिस्ट लोग, एजेंडाधारी जर्नलिस्ट लोग? तो ये कार्ड आया सबसे पहला। अब ये कार्ड he, this is card of marketing propaganda, तो इसमें तो नहीं लगता है। फिर ये तो इन्हें साफ साफ इंडिकेट करता है कि ये जो भी है मार्केटिंग है, propoganda है। अब पिछले 2014 से लेके अभी तक क्या Narendra Modi मंत्रिमंडल के मंत्रियों की स्नूपिंग हुई है Pegasus सॉफ्टवेयर के थ्रू? यस, हुई है, सर्टनली। फाइनेंस और डिफेंस की यकीनन हुई है। फाइनेंस और डिफेंस से जुड़े लोगों की यकीनन स्नूपिंग हुई है Pegasus के थ्रू। लेकिन क्या opposition के लीडर यानी जो हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के नेता, युवा नेता श्री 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 राहुल गांधी जी, क्या उनकी भी स्नूपिंग हुई है? तो नहीं, नहीं हुई है। अब किसने की स्नूपिंग? फिर मैंने सवाल रखा कि क्या इजराइल ने की, क्योंकि ये इजराइल की ही कंपनी ने बनाया है। तो यस, कहीं ना कहीं इजराइल ने इसका इस्तेमाल ज़रूर किया है स्नूपिंग का। लेकिन ये दो कार्ड्स क्लियर कट इंडिकेशन कि ये यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने यकीनन इसका इस्तेमाल किया है Pegasus स्पाईवेयर का या सॉफ्टवेयर का स्नूपिंग के लिए, उनके जो भी अपोनेंट्स है उनके खिलाफ। फिर यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और इसराइल के अलावा और भी कई देशों ने वर्ल्ड कार्ड आया है, इसका इस्तेमाल यकीनन किया है Pegasus सॉफ्टवेयर का, ये बात भी उतनी ही पक्की है। अब ये देखिए, ये कुछ आउटकम कार्ड्स हैं। तो ये जो अभी अचानक से मानसून सत्र शुरू होने के तीन चार दिन पहले ये amnesty international ने लिस्ट निकाली, इसके पीछे उनका क्या उद्देश्य था? तो ये कार्ड आया है, ब्लॉक करना, parliament को अननेसेसरी ब्लॉक करना, दैट्स इट, नथिंग एल्स। इसके पीछे किसका शातिर दिमाग है? तो लेडी का कार्ड आया है, क्वीन ऑफ वॉन्ड्स, एक लेडी। ठीक है, अब मुझे ज़्यादा कुछ बोलने की ज़रूरत नहीं है इसमें, व्यूअर्स काफ़ी समझदार हैं। और ये केवल ये लेडी का दिमाग नहीं है, ये एक मिला जुला दिमाग है, मिली जुली कॉन्स्पिरेसी आप कह सकते हो कि Pegasus का यूज़ करके बवाल करने का parliament में। तो इसमें ये पूरा एक इकोसिस्टम इन्वॉल्व है, तो जिसमें इकोसिस्टम में इंटेलेक्चुअल्स आ, आ जाते हैं, लेफ्टिस्ट इंटेलेक्चुअल्स, फिर एजेंडाधारी पत्रकार वगैरह वगैरह, और ऑफ कोर्स नेतागण तो ही, वो तो पहले रहेंगे। तो ये सबकी मिली जुली हरकत है और कुछ नहीं। So this is just a propaganda. और अब चलिए एक कार्ड निकाल के देखते हैं कि क्या ये Pegasus से जो बवाल शुरू हुआ है, क्या ये थम जाएगा जल्दी? यस, ये ज़्यादा दिनों तक चलने वाला नहीं है, ये बवाल ज़्यादा दिनों तक नहीं चलेगा। ये जब मतलब ख़त्म हो जाएगा तब ऑटोमेटिक ये बवाल थम जाएगा। अब क्या मानसून सत्र के बाद ये बवाल थम जाएगा Pegasus का? यस, लोगों का जो उद्देश्य है वो पूरा हो, होने वाला है, and everyone will be happy with the money they got. So all in all, ये भी देखिए यहाँ पे दिखता है propoganda, और ऑल इन ऑल ये जो इकोसिस्टम है उसका किया कराया है और कुछ भी नहीं है। हुआ है, ऐसा नहीं कि स्नूपिंग नहीं हुआ है, लेकिन वो इंडियन गवर्नमेंट ने नहीं किया है। इंडियन गवर्नमेंट के जो मिनिस्टर्स हैं या अधिकारी, उनके ऊपर ज़रूर स्नूपिंग हुआ है, कोशिश हुई है दूसरे देशों के द्वारा। इंडियन गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ नहीं किया है, ऐसा कार्ड्स बताते हैं। और सिमिलर थिंग आपको देखने को मिलेगी, आप देख सकते हैं pendulum dowsing का वीडियो भी डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है। So that's it, thank you very much.